हम क्या सोचते हैं समस्या नहीं आवे लेकिन समस्या नहीं आवे यह होनी नहीं है रंग सोचते हैं हम इसलिए कुछ फायदा होता ही नहीं समस्या का काम है आना वो आएंगी क्योंको कल यूग का अर्थी कल है लेकिन हमको उससे पार होना है जैसे मानों देखो आप रास्ते पर जा रहे हैं कोई आपके सामने बरा पत्थर या कोई भी ऐसी चीज आ जाती है तो आप क्या करेंगे आप पत्थर को हटाने लगेंगे बरा बारी पत्थर है उसको हटाने लगेंगे तो आपका तो टाइम ही गया आप क्या करेंगे किनारे करके चले जाएंगे जो समझधार होंगा वो ऐसा ही करेंगा या उस कोई सोचता रहेंगा ये पथर किसने फैंका, क्यों फैंका बुद्धिवानी नहीं है समझधार ही नहीं है ये सोचने लगेंगे तो आपका तो सारा दिन वाई बीत जाएंगा ऐसे ही ये समझधार आएंगी क्यों के कल यूग है हम समझते हैं समझधार हटे तब ही हमारे में शानती आवे लेकिन ये समझ रांग है समझधार नहीं हटनी है हमको अपना साधन अपनाना है जैसे गर्मी के सीजन में गर्मी नहीं हटेंगे अभी बारश है आप लोग आए हो हम समझते हैं बारश आती है आने जाने में आपको मश्कल नहीं होता होगा कोई चाते थोड़ी सब ही लेके आए होगे लेकिन आप सोचो बारश आवे ही नहीं हो सकता है हम सोचे हमारे मेमान आए है उन्हों को तकलीफ होती है बारश आवे ही नहीं हो सकता है नहीं हो सकता है सीजन है बारश की बारश आएंगे लेकिन हम ये परबंद करें आपको चाता देवे कुछ भी देवे जिससे आपको कश्च नहीं हो तो यही राइट है ना ऐसे समस्यां में भी समस्या नहीं wonderful हम ये उलटा सोच रहे है समस्या आनी है लेकिन हमको उसकी विदि चाहिए अभी विदि क्या चाहिए आत्मा में शक्ती चाहिए जैसे मानो क्रोद आता है क्रोध को सामना करने की शक्ति है सहन शक्ति अगर आप में सहन शक्ति है आपको क्रोध नहीं आ सकता है आल्टरनेट है ना रात और दिन जैसे तो सहन शक्ति आज मनुश में है सहन शक्ति बच्चे में भी नहीं है तो सहन शक्ति के अभाव होने के कारण अगर हमारे को चाता नहीं है तो हमको बारिश की तकलिफ जरूर सहन करनी पड़ेंगी न हम कहेंगे किया मेरे लिए बारिश आवे ही नहीं हो सकता है ऐसे ही आत्मा में सहन शक्ति अगर है तो क्रोध को जीच सकती लेकिन सहन शक्ति आज नहीं है क्योंकि आत्मा निर्बल हो चुकी है सहनशक्ति किसे मिले जैसे कार होती है उसकी बैटरी डाउन हो जाती है तो हम क्या करते है बैटरी को चार्ज करने के लिए गैराज में ले जाएंगे न कि ऐसी गैराज हमारे पास आएंगी क्या हमको गैराज के पास जाना परेगा ना तो ये आत्मा की बैटरी बिलकुल ही समझो एक दम निल तक आके पहुंचिए बिलकुल ताकत नहीं है न सहन शक्ति है न निर्ने शक्ति है न समाने की शक्ति है कोई शक्ति है आजकर है यह नहीं तो नहीं है तो हमको बैटरी अपने आत्मा की चार्ज करनी है कहां जाए ये शक्तियां कहां से मिलेंगी परवात्वा से मिलेंगी न उसे कनेशन जोड़ना परेंगा न हमको अब देखो हमको माई का कनेशन चाहिए तो तार का कनेशन जोड़ा है ना जोड़ने के बिना तो रही आप सुन सकते तो हमारी आत्मा में भी निर्मिल ता जो आ गई है ना उसको बल चाहिए तो परमात्मा से जब तक मन में ही लगाएंगे ना तब तक पाके मन में वो शक्तिया आज नहीं सकती है, मन में शक्तिया या आत्मा शक्ति शाली हो जाए, इसके लिए हम बार बार सबी को निमंतरन देते हैं, आके मेडिटेशन सीखो, और यहां क्यों बुलाते हैं, इसलिए बुलाते हैं, क्योंकि यहां का वायू मंडल बहु